सर, क्या आपने एक बालक के तोर पर कभी सोचा है कि आप भारत में एक दिन प्रधान मंत्री बनेंगे? क्या आपने सोचा है कि आप विश्व भर में प्रसीत होंगे? मैंने कभी नहीं सोचा है क्योंकि मेरा मेरा जो बेग्राउंड है बहुत सामान्य परिवार से हूं और मैं तो कभी स्कूल में मौनिटर कर ठुना भी नहीं लड़ा था तो यह सा ऐसा तो सोचने का सवाल ही नहीं उड़ता था और दूसरा धीरे धीरे करके मैं पढ़ा है अपने बड़ों से सुना है उससे मुझे लगता है कि कभी-कभी इस प्रकार की महत्वक आंक्षा है बहुत बढ़ा बोज बन जाती बड़ा संकत बन जाती है और इसलिए मैंने देखा है कि ज्यादा तर लोग दुखी रहते हैं इस बात के लिए उन्होंने कुछ बनने के सपने देखे हो सपने देखने चाहिए लेकिन कुछ बनने के बजाए कुछ करने के सपने देखने चाहिए कभी क्या होता है माली यह हम छोटे होते हैं तो परिवार में प्रच्चे कर वाते हैं कि यह बेटा है उसको डॉक्टर बनाना ना यह बेटी इसको एंजेनियर तो दिमाग में बच्पन सही घुष जाता है कि मैं डॉक्टर बनना है मुझे एंजीनियर बनना और दस्वी बारहवी कष्शा में आते आते गाड़ी लुड़त जाती है फिर कहीं आड़िशन मिलता नहीं फिर कहीं नोकरी कर लेता है कोई टीचर सबस्ता सब्सक्राइब और इसलिए कुछ करने के सपने देखें कि और थोड़ा बहुत भी कर ले तो जीवन को इतना संतोस मिलता इतनी प्रेणा मिलते इतना âनदमिलता है और अधिक कुछ करने की ताकत भी मिलते हैं मेरा एग्रे रहेगा सभी बाल मित्रों से करने के सपने जुरू देखिए इतना करना यह चुंत ऑ। करते करते कुछ बन गए तो बन गए नई बने तो नई बने करने का आनंद बहुत रहे मैं नरेंद्र दामोदर्दास मोदी इश्वर की सपत लेता हूं की मैं वीदी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची स्रथ्था और निष्ठा रखूंगा झाल